दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं becosules capsule के बारे में, जो एक फेमस और काफी ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली मेडिसिन है। तो फिर आइए जानते हैं कि क्या है इसके हेल्थ बेनिफिट्स, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है और कब करना है, कौन-कौन इसे ले सकता है, ये कौन-कौन सी बीमारियों को ठीक कर सकती है, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं या नहीं, इसका प्राइस क्या है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है और इसे लेने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। तो अगर आप इस becosules capsule के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। अगर सबसे पहले बात करें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस पैंतालीस रुपये सड़सठ पैसा है, जिसके अंदर आपको 20 कैप्सूल देखने को मिलती है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। देखिए, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए becosules capsule क्या है। देखिए, becosules capsule vitamin B complex यानी vitamin B one, B two, vitamin B three, B five, B six, B seven और विटामिन बी सेवन को बायोटिन के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा becosules capsule में विटामिन बी नाइन और विटामिन बी नाइन को फॉलिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है वो सभी बी कॉम्प्लेक्स है और इसके अलावा इसमें विटामिन सी भी मिलाया गया है। तो फिर चलिए अब बात करते हैं becosules capsule के बेनिफिट्स के बारे में, यानी अगर आप becosules capsule का इस्तेमाल करते हैं तो किन जगह में इसका फायदा जो है वो देखने को मिलता है। तो देखिए, becosules capsule का इस्तेमाल बालों की समस्याओं में, जैसे अगर आपके बाल काफी गिर रहे हैं, झड़ रहे हैं, तो उसमें काफी बढ़िया काम करता है, क्योंकि इसमें बायोटिन यानी vitamin B seven hundred M C G का इस्तेमाल किया गया है। देखिए, बायोटिन बालों को स्वस्थ बनाए रखने के साथ-साथ नाखूनों को भी स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। शरीर में बायोटिन की कमी होने पर बाल झड़ना शुरू हो सकते हैं और नाखून कमजोर होकर गिरने लगते हैं। तो becosules capsule के अंदर मौजूद बायोटिन बालों के झड़ने की समस्या को कम करता है और साथ ही नाखूनों को भी स्वस्थ बनाए रखने में काफी मदद करता है। इसके अलावा अगर आप काफी वीकनेस फील करते हैं, किसी भी काम के करने के बाद आप कमजोरी महसूस करते हैं, आप में एनर्जी की कमी लगती है, या फिर आप कभी बीमार हुए हो उसके बाद जो एक कमजोरी सी हो जाती है, तो वहां पे becosules capsule का इस्तेमाल है वो किया जा सकता है, यानी वीकनेस, कमजोरी में ये एक अच्छा काम करता है। इसके अलावा becosules capsule शरीर में आंखों, ब्रेन और हार्ट को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। इसके अलावा ये पाचन तंत्र को मजबूत बनाए रखने का काम करता है और साथ ही भूख को भी बढ़ाता है। इसके अलावा त्वचा समस्या में भी becosules capsule काफी अच्छा काम करता है, क्योंकि अगर आप becosules capsule का इस्तेमाल करते हैं तो जितने भी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स इसमें मिलाए हुए हैं वो आपकी त्वचा में एक चमक सी बनाए रखते हैं और त्वचा संबंधी समस्याओं को दूर करने में काफी मदद करते हैं।
इसके अलावा becosules capsule टिश्यूज रिपेयर करने में बहुत मदद करता है। साथ ही गले में खराश और मुंह में होने वाले बार-बार जो छाले होते हैं उनको ठीक करने में ये बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों देखिए, एक बात मैं आपको कहना चाहूंगा कि कुछ लोग ये समझते हैं कि इन कैप्सूल से वजन बढ़ता है, तो देखिए इन कैप्सूल से ना ही वजन बढ़ता है और ना ही कम होता है। अगर बात करें कि इसे आपको कैसे लेना होता है तो इसकी आपको पर डे एक कैप्सूल लेने की सलाह वो दी जाती है। इसे कुछ भी खाने के बाद में, नाश्ता करने के बाद यानी खाने के बाद आप इसे ले सकते हैं। आप इसे खाना खाने के आधे घंटे बाद हल्के गुनगुने गर्म पानी के साथ या फिर नॉर्मल पानी के साथ ले सकते हैं। देखिए, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन बच्चों के लिए नहीं है। अगर बच्चों को देना है तो पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें। और इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे इसे ले सकती हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको मना करूंगा क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी अपनी मर्जी से कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता। तो मैं तो आपको यही सलाह देना चाहूंगा कि अगर आप प्रेग्नेंट हो तो इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट्स की तो देखिए आपको सर दर्द की समस्या देखने को मिल सकती है, या पेट वगैरह खराब हो सकता है, या शरीर में ईचिंग टाइप की, खुजली टाइप की हो सकती है। तो इस टाइप के इसके कुछ साइड इफेक्ट्स हैं। हालांकि हर किसी के साथ ऐसा नहीं होता है। और दोस्तों एक और बात मैं आपको कहना चाहूंगा, आपकी यूरिन जो है वो येलोइश हो सकती है इसे लेने के बाद में, जो कि एक सामान्य बात है। तो दोस्तों ये थी becosules capsule के बारे में जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चंस आपके मन में चल रहा हो इस becosules capsule को लेकर तो मुझे आप कमेंट्स के द्वारा पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.